Hello everyone, welcome to the tech Yatra. My name is Nishant और आज की वीडियो में हम SQL Server में indexes को समझने वाले हैं। सो लेट स्टार्ट। तो मैंने कुछ क्वेश्चंस फिगर आउट किए हैं जिनको वन बाय वन हम समझेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इंडेक्स की। तो इंडेक्स का जो मेन गोल होता है वो ये होता है कि SQL Server में जो सर्च ऑपरेशंस होते हैं वो उनको फास्ट कर पाए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि जो इंडेक्स होते हैं वो सर्च ऑपरेशंस को फास्टर कैसे बनाते हैं। तो इंडेक्स क्या काम करते हैं, सर्च ऑपरेशन को फास्टर बनाने के लिए इंटरनल स्ट्रक्चर में बी ट्री, बैलेंस ट्री का यूज करते हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम क्या काम करते हैं, बी ट्री यानी कि बैलेंस ट्री की थ्योरी को ही समझते हैं एंड then फिर देखते हैं कि प्रैक्टिकली indexes कैसे काम करते हैं। तो आ, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि SQL Server से जो डेटाबेस इंजन होता है वो डेटा को कैसे रिट्रीव करता है। तो जब भी आप किसी टेबल से डेटा को रिट्रीव करने जाते हैं तो जो SQL Server database engine होता है वो डेटा को सर्च करने के लिए डिफरेंट मैकेनिज्म को यूज़ करता है। फर्स्ट वन होता है table scan and then second one होता है index scan या index seek. अब बात कर लेते हैं कि SQL Server में Table Scan क्या होता है। तो क्या हुआ कि जब भी आपको किसी टेबल से कोई इन्फॉर्मेशन को सर्च करने की ज़रूरत होती है तो Table Scan क्या काम करता है, उस टेबल में स्टार्टिंग से लेके लास्ट रिकॉर्ड तक को चेक करता है जब तक कि वो रिकॉर्ड उसको मिल नहीं पाता। तो इससे क्या होगा, उस टेबल में जितनी ज़्यादा रोज होंगी रिक्वायर्ड डेटा को सर्च करने में उतना ज़्यादा ही टाइम लगने वाला है। इसलिए जो Table Scan प्रोसेस होता है ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस होता है। अब बात कर लेते हैं कि अगर किसी टेबल में कोई भी इंडेक्स अवेलेबल नहीं है तो डेटाबेस इंजन अगर किसी टेबल से डेटा सर्च करेगा तो वो कैसे सर्च हो पाएगा। तो उसके लिए डेटाबेस इंजन जो होता है वो इंटरनली Table Scan को यूज़ करता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल दे देता हूँ। सपोज कीजिएगा एक टेबल थे जिसमें मेरे पास 60, 70 या 80 रिकॉर्ड्स थे, राइट। एंड then आपको क्या काम करना था, आपको एक वैल्यू को सर्च करना था जहाँ पे वैल्यू आपकी कितनी है, 50 है। तो वो क्या काम करेगा, जैसे आपने क्वेरी लगा दी select star from table where ID equals to 50, तो SQL Server इंजन क्या काम करेगा, स्टार्टिंग से लेकर रिकॉर्ड को one by one execute I mean search करता चला जाएगा सिक्वेंशियली सिक्वेंशियली और कब तक सर्च करेगा, जब तक कि उसको वो वैल्यू मैच नहीं कर जाती, ठीक है। तो इस केस में क्या हुआ, Table Scan क्या काम करेगा, अगर उसमें पचास वे नंबर पे उसको वो वैल्यू मिली 50 जो हम सर्च करने आ रहे थे, तो इसमें क्या हुआ, उसने 50 वैल्यू को उसने वन बाय वन सर्च किया, स्कैन किया। स्कैन करने के बाद तब जाके वो इसको वैल्यू मिल पाई। तो दैट्स द वे कि जो आपका Table scan होता है इस वे में काम करता है। अब क्या होता है, अगर आपको अपनी क्वेरी की और एंड then database की आपको परफॉर्मेंस को क्या काम करना है, इंक्रीज करना है, तो उसके लिए आपको नंबर ऑफ स्कैन को मिनिमाइज करना पड़ेगा। और इस नंबर ऑफ स्कैन को मिनिमाइज करने के लिए एक्चुअली हम बैलेंस ट्री या बी ट्री को यूज करते हैं। बात करते हैं कि index scan या index seek SQL Server में क्या होता है। तो जब भी आप किसी कॉलम पे SQL Server में कोई इंडेक्स बनाते हैं तो SQL Server इंजन क्या काम करता है, इंटरनली बी ट्री स्ट्रक्चर को बना लेता है। एंड then जब भी हम सर्च करते हैं किसी डेटा को तो वो बी ट्री स्ट्रक्चर को यूज़ करता है, जिससे हमारी सर्च क्वेरी की जो परफॉर्मेंस होती है वो ड्रास्टिकली इंप्रूव हो जाती है और जो नंबर ऑफ स्कैन होते हैं वो भी रिड्यूस हो जाते हैं। अब बात कर लेते हैं कि जो बैलेंस ट्री होता है या बी ट्री होता है SQL Server में वो कैसे काम करता है। सपोज कीजिए आपने किसी एक कॉलम पे या मल्टीपल कॉलम पे कोई इंडेक्स बना दिया किस, ठीक है, SQL Server में। अब वो क्या होगा, वो इंटरनली एक बी ट्री स्ट्रक्चर को बना देगा। अब बी ट्री स्ट्रक्चर क्या काम करता है, डेटा को तीन सेक्शन में डिवाइड कर देता है। First one is root node, second one is non leaf node and then third one is leaf node. अब इसको समझने के लिए हमने क्या काम किया था, जो लास्ट एग्जाम्पल समझा था ना, जहाँ पे हम आईडी 50 को सर्च कर रहे थे। तो सपोज कीजिएगा हमारे पास एक टेबल पे 50 रिकॉर्ड्स थे, ठीक है। तो सपोज कीजिए हमने क्या काम किया, जो रूट नोड था उसमें दो वैल्यू स्टोर है, 30 एंड 50। उसके बाद जो यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार पहले ना, तो देखिएगा जो रूट नोड है उसमें मेरे पास वैल्यू क्या क्या है, 30 एंड 50। उसके बाद जो नॉन लीफ नोड है, जो 30 के नॉन लीफ नोड होंगे उसमें वैल्यू है 10 एंड 30, और 50 के जो नॉन लीफ नोड है उसमें वैल्यू है 40 एंड 50। और जो नॉन लीफ नोड के लीफ नोड्स होते हैं, लीफ नोड एक्चुअल डेटा को स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। अब हम क्या काम करते हैं, इसको समझ लेते हैं कि ये कैसे काम करेगा, ठीक है। तो सपोज कीजिए कि आपको क्या काम करना था, वैल्यू 50 को सर्च करना था। तो वैल्यू 50 को सर्च करना था, पहले वो इस नोड पे गया, यहाँ पे उसने देखा, अ, क्या जो वैल्यू है 50 वो 30 से छोटी है, 30 के इक्वल है क्या, तो नहीं है ना, वो 30 से छोटी है ना ही 30 के इक्वल है। तो वो क्या काम कर देगा, ये जितने भी नॉन लीफ नोड थे 10, 20 एंड 30 और, अ, जो आपका रूट नोड था 30, इसको कम्प्लीटली बाईपास कर देगा। अब वो आ जाएगा 50 पे, वो चेक करेगा कि जो आपकी वैल्यू है 50 वो 50 से छोटी या 50 के इक्वल है क्या, राइट। अब हमने देखा कि जो 50 वैल्यू थी वो 50 के इक्वल है, 50 के इक्वल है, तो वो अब इसके दोनों नॉन लीफ नोड, नोड पे आ गया। उसने देखा कि जो वैल्यू है वो 40 से बड़ी है या 40 से छोटी है, तो 40 से तो बड़ी है, तो वो क्या काम करेगा, इस नॉन लीफ को कम्प्लीटली बाईपास कर देगा। अब वो आ जाएगा इस पर। अब उसने देखा 50 के इक्वल है, 50 के इक्वल है, तो वो इस, अ, नॉन लीफ के रिकॉर्ड्स पे आ जाएगा, लीफ नोड पे। अब वो सारे रिकॉर्ड्स को स्कैन करेगा एंड then देखेगा जहाँ पे भी 50 मैच हो जाएगी एंड then वो उसको रिटर्न कर देगा। तो देखिएगा जब टेबल में इंडेक्स नहीं था तो उस टाइम पे क्या हो रहा था, उस टाइम पे वो 50 रिकॉर्ड्स को ही स्कैन कर रहा था। अब क्या हुआ, जैसे हमने कोई इंडेक्स बना दिया और उसने बी ट्री स्ट्रक्चर को यूज़ किया, तो अब हमारी जो क्वेरी है या जो डेटाबेस इंजन है वो सिर्फ 10 रिकॉर्ड्स को स्कैन कर रहा है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि हमारी जो सर्च क्वेरी की परफॉर्मेंस थी वो ड्रास्टिकली इम्प्रूव हो जाती है।
अब इसको एग्जाम्पल से भी समझ लेते हैं डेटाबेस में कि जो इंडेक्स होते हैं वो SQL Server में सर्च परफॉर्मेंस को कैसे इंक्रीज कर रहे हैं। तो हम क्या काम करेंगे, एक एम्प्लॉय टेबल बनाएंगे, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ। तो क्या हुआ, एक्चुअली मैंने ये टेबल ना ऑलरेडी बना रखी है। तो आप क्या काम करेंगे, सबसे पहले ये एक क्रिएट एम्प्लॉय टेबल है, इसको आप क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद क्या हुआ कि आप इसमें कुछ रिकॉर्ड्स को इंसर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या काम किया, इसमें दस रिकॉर्ड को इंसर्ट किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, जो मेरी एम्प्लॉय टेबल थी इसमें कोई भी इंडेक्स नहीं है, ना ही तो एंड then ना ही इसमें प्राइमरी की मेंशन की, क्योंकि कई बार हमें पता है कि जब भी हम किसी क्वेरी में किसी कॉलम पे, आई मीन किसी टेबल में किसी कॉलम पे कोई प्राइमरी की मेंशन करते हैं तो वो क्लस्टर इंडेक्स खुद से बना लेता है, ठीक है। पर यहाँ पे कोई भी प्राइमरी की नहीं है, तो कोई भी टेबल पे इंडेक्स नहीं बना होगा। एंड then यहाँ पे क्या है कि दस रिकॉर्ड मैंने इस टेबल में ऑलरेडी इंसर्ट कर दिया। अब मैं क्या काम करता हूँ, आपको एक बार ये क्वेरी ऐसे ही चला के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आपने ये क्वेरी यहाँ पे देख ली, ठीक है। अब मैं इसमें ये भी दिखा देता हूँ कि इसमें टोटल नंबर ऑफ रोज कितनी है। तो इसमें टोटल नंबर ऑफ रोज है टेन, ठीक है। अब मैं क्या काम करता हूँ, जब इस क्वेरी को हिट करूँगा कि जहाँ पे इस टेबल में जहाँ पे I D eight है उसका मेरे को वो रो रिटर्न कर दो, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ समझाने वाला हूँ कि हमारे पास ना दो प्लान होते हैं, ठीक है। फर्स्ट वन होता है actual execution plan and then second होता है एस्टिमेटेड एग्जीक्यूशन प्लान, ठीक है। तो हम क्या काम करेंगे, इस पर एक बार क्लिक कर देते हैं, ठीक है। और इस पर क्लिक करने के बाद मैं क्या काम करूँगा, अपनी क्वेरी को रन कर देता हूँ, ठीक है। मैं आपको एक बार ये दिखा देता हूँ, ये रहा, ठीक है। तो जैसे ही आप एस्टिमेटेड एग्जीक्यूशन प्लान पे क्लिक करते हैं तो वो क्या काम कर देगा, वो आपको बता देगा कि आपकी क्वेरी कितना टाइम लेने वाली है। तो देखिएगा यहाँ पे क्या हुआ, जब इस टेबल में कोई भी इंडेक्स नहीं था और मैं I D eight का डेटा सर्च करने गया तो ये Table Scan को यूज़ कर रहा है, किसको, Table Scan. और मैंने आपको बताया था कि Table Scan क्या काम करता है, पूरी टेबल को स्कैन करता है, ठीक है। तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है और हमारी परफॉर्मेंस को डाउन कर देता है, ठीक है। अब क्या हुआ, हम Table Scan में जाएंगे तो इसमें टोटल नंबर ऑफ रोज कितनी थी, दस। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, कि यहाँ पे estimated number of rows to be read कितना आ रहा है, वो भी टेन आ रहा है। मैं इसको रोक के दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो ये वाली रो है, I think वो यहाँ पे स्टॉप नहीं हो पा रहा है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखाया, आप देख सकते हैं जो नंबर ऑफ रोज थी टू बी रीड वो कितनी आ रही है, दस। इसका मतलब दस तो रिकॉर्ड ही थी, और I D eight का जो डेटा रीड करना था उसके लिए भी उसने क्या काम किया, पूरा Table Scan कर दिया, ठीक है। तो इसका मतलब ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो रखा है। अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, तो इसको सोल्व करने के लिए हम क्या काम करें, एक इंडेक्स बनाएंगे, ठीक है। तो अब हम क्या काम करने वाले हैं, अपनी टेबल पे आईडी कॉलम पे एक स्कैन, एक इंडेक्स बनाने वाले हैं, क्लस्टर इंडेक्स, ठीक है, जो क्या काम करेगा, आईडी को असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर देगा, ठीक है। एंड then हम क्या काम करेंगे, जैसे हमने इंडेक्स बनाया तो देखिएगा मैं आपको यहाँ पे ये इंडेक्स बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। अब जैसे इंडेक्स बना तो मैं डेटाबेस में जाता हूँ, एक बार आपको दिखा भी देता हूँ कि ये कहाँ पे दिखेगा, ठीक है। तो मैं अपनी टेबल्स पे गया और मेरी टेबल का नाम क्या है यहाँ पे, एम्प्लॉय, ठीक है। तो जैसे मैं एम्प्लॉय टेबल पे जाता हूँ, एम्प्लॉय टेबल पे आप देखेंगे कि indexes पे जाता हूँ तो यहाँ पे एक इंडेक्स बन गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंडेक्स वो कहाँ पे दिखता है। अब जैसे ही आपने इस टेबल पे एक इंडेक्स बनाया, वो क्या काम करेगा, इंटरनली एक बी ट्री स्ट्रक्चर बना देगा, ठीक है। अब उसने बी ट्री स्ट्रक्चर बना दिया। अब मैं क्या काम करता हूँ, सेम क्वेरी को हिट करने से पहले आपको फिर से एक बार जो एस्टिमेटेड एग्जीक्यूशन प्लान था फिर से दिखाता हूँ, ठीक है। तो इस बार इसने कौन सा इंडेक्स यूज किया, इस बार इसने क्लस्टर index seek यूज किया या index scan यूज किया, ठीक है। तो इस बार इसने Table Scan को यूज नहीं किया। अब मैं जैसे यहाँ पे जाता हूँ तो अब आप देखेंगे जो estimated number of rows to be read है वो कितनी है, वन, ठीक है। तो इसको इस बार दस रोज को रीड नहीं करना, पूरी टेबल को स्कैन ना करके इसको सिर्फ एक रो को ही रीड करना है, ठीक है। तो so this is the way कि आप कैसे अपनी सर्च क्वेरी की परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकते हैं with the help of indexes, ठीक है। ध्यान दीजिए क्या हुआ कि यहाँ पे ना इस टेबल में बहुत ही कम रिकॉर्ड्स थे, दस रिकॉर्ड्स थे, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी परफॉर्मेंस पे इतना फ़र्क नहीं पड़ा होगा, पर आपकी जब टेबल में लैक्स ऑफ रिकॉर्ड्स होते हैं, लेट से कि दस लाख रिकॉर्ड है या पाँच लाख रिकॉर्ड है, उस टाइम पे जब आप डेटा को सर्च करने जाएंगे तो आपको दिख जाएगा कि जो आपकी क्वेरी ना एग्जीक्यूट होने में टाइम ले रही है वो ज़्यादा टाइम लेगी अगर आपकी उस टेबल पे किसी भी कॉलम पे कोई इंडेक्स नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देख लिया, जब मैंने इंडेक्स बनाया तो उस केस में कितना टाइम लेगी, बहुत कम टाइम लेगी। एंड then ये क्या काम करने वाली है, सिर्फ एक ही रो को रीड करने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे वो दस की दस रो को स्कैन नहीं करने वाली, ठीक है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि इंडेक्स कैसे काम करते हैं एंड then index जो सर्च ऑपरेशन होते हैं उनकी परफॉर्मेंस को SQL Server में कैसे ऑप्टिमाइज करते हैं, ठीक है। अब इंडेक्स को ना थोड़ा सा और समझ लेते हैं, ठीक है। So first of all index एक डेटाबेस ऑब्जेक्ट होता है जो SQL Server में सर्च ऑपरेशंस की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। जब भी आप किसी टेबल पे इंडेक्स, किसी टेबल में किसी कॉलम पे इंडेक्स क्रिएट करते हैं तो वो क्या काम करेगा, SQL Server इंटरनली एक इंडेक्स टेबल को क्रिएट करता है और वो इंडेक्स टेबल क्या काम करती है, उस एग्जिस्टिंग टेबल से डेटा को रिट्रीव करने के लिए हेल्प करती है, ठीक है। एक टेबल में आपके एक मैक्सिमम एक हज़ार indexes हो सकते हैं, जिसमें एक क्लस्टर इंडेक्स हो सकता है और नौ सौ निन्यानवे नॉन क्लस्टर इंडेक्स हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि SQL Server जो होता है वो indexes को कब यूज़ करता है। तो लेट्स से अगर जब भी आप कोई क्वेरी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, एंड देन उसमें आपने indexes ऑलरेडी बना रखे हैं उस क्वेरी में जो टेबल है उस टेबल के कॉलम पे, एंड देन उस क्वेरी में आप या तो सिलेक्ट या अपडेट या डिलीट स्टेटमेंट यूज़ कर रहे हैं, एंड देन उन स्टेटमेंट के साथ अगर आपने वेयर क्लोज यूज़ किया तो वेयर क्लोज में जो भी कॉलम आप यूज़ कर रहे हैं एक तो उसके ऊपर इंडेक्स होना चाहिए, जिससे कि आपकी क्वेरी की परफॉर्मेंस जो है वो इम्प्रूव हो जाएगी। एंड देन अगर आप उस क्वेरी में ऑर्डर बाय क्लोज का भी यूज़ कर रहे हैं तो ऑर्डर बाय क्लोज में जो कॉलम है उस पर भी इंडेक्स हो तो वो आपकी क्वेरी की परफॉर्मेंस को और ज़्यादा इम्प्रूव कर देगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, SQL Server क्या काम करता है, जब भी आप डेटाबेस में किसी टेबल में इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए जाते हैं ना, तो वो क्या काम कर लेता है, टेबल से डेटा को रिट्रीव करने के लिए जो सबसे बेस्ट एग्जीक्यूशन प्लान होता है उसको पहले ही वेरीफाई कर लेता है, एंड देन जब वो एक बार वेरीफाई हो जाता है फिर उसी प्लान को वो यूज़ करता है। तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा कि इंडेक्स कैसे काम करते हैं, वो हमारी क्वेरी की परफॉर्मेंस को कैसे ऑप्टिमाइज कर देते हैं, ठीक है। Table Scan क्या होता है, Index Scan क्या होता है, ठीक है। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है आप यूट्यूब पे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको वहीं पे रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो समझ में आई है तो please like, share and subscribe और हिट द बेल आइकन, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और कोई वीडियो मिस ना हो। Thank you, let's connect in next video, bye.